नमस्कार, News World India देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ सलोनी शर्मा। स्वागत है आप हमारे खास बुलेटिन में। मंदसौर कृषि उपज मंडी में प्याज के दामों में अचानक आई गिरावट से नाराज किसानों ने शुक्रवार मंडी गेट पर चक्का जाम प्रदर्शन किया और प्याज के मूल्यों में वृद्धि की मांग की। प्रदर्शन के दौरान किसान नेता श्यामलाल जोगचंद भी मंडी पहुंचे और अधिकारियों से बात की। इधर मंडी में किसानों के प्रदर्शन की सूचना मिलने के बाद तहसीलदार सहित वाईडी नगर थाना पुलिस भी मौके पर पहुंची और मामले को शांत करवाया। बता दें कि पिछले कुछ दिनों से मंदसौर कृषि उपज मंडी में प्याज की अच्छी आवक थी और किसानों को प्याज का संतोषजनक दाम भी मिल रहा था, लेकिन प्याज के दामों में अचानक आई बड़ी गिरावट के बाद किसान आक्रोशित हो गए और मंदसौर कृषि उपज मंडी में नाराज किसानों ने चक्का जाम कर प्रदर्शन किया। इसी बीच यहां से गुजर रहे किसान नेता श्यामलाल जोगचंद भी किसानों के बीच पहुंचे और प्रदर्शन में भागीदारी कर किसानों की समस्याओं पर अधिकारियों से चर्चा की। किसानों के प्रदर्शन की सूचना के बाद तहसीलदार रमेश मसारे और वाईडी नगर थाना प्रभारी संदीप मंगोलिया भी मौके पर पहुंचे और किसानों से चर्चा कर जाम खुलवाया। आगरा में रेलवे पुल के नीचे आग लग गई। कूड़े के ढेर और खराब कपड़ों में आग लग गई। वहीं रेलवे ट्रैक में के बगल से लगी आग पेड़ पौधे तक जा पहुंची। आपको बता दें कि रेलवे पुल से हजारों की संख्या में लोग निकलते हैं। आग लगने से बड़ा हादसा हो सकता था। फिलहाल आग लगने का कारण अभी स्पष्ट नहीं हो पाया है। उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने बदायूं की बिलसी विधानसभा में आयोजित जनसभा में कहा कि विपक्षी ने जो ठगबंधन बनाया है, देश की जनता उनको नकार चुकी है। देश में मोदी जी के नाम की सुनामी चल रही है। दो हज़ार चौबीस में देश की जनता मोदी जी को तीसरी बार प्रचंड बहुमत से प्रधानमंत्री बनाने का मन बना चुकी है। केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि अखिलेश यादव ने दो हज़ार बाईस में दावा किया था कि हम चार सौ सीट जीतकर यूपी में सरकार बनाएंगे, लेकिन अखिलेश यादव ये जान लें कि वो कभी भी मुख्यमंत्री नहीं बन पाएंगे। उन्होंने कहा कि विपक्ष छाप छापे पड़ने पर बहुत आपत्ति उठाती है, लेकिन छापे में विपक्ष के नेताओं के पास करोड़ों रुपए मिलते हैं। मोदी सरकार जनता का पैसा लौटाने वाले लूटने वालों के पाई पाई वसूल करेगी। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार गरीबों के लिए काम कर रही है। फतेहपुर जिले में शनिवार को भूतपूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की समाजवादी पार्टी के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने बड़े धूमधाम से जयंती मनाई। इस अवसर पर उन्हें किसान, दलितों और गरीबों के मसीहा के रूप में याद किया गया। साथ ही उनके पगचिन्हों में चलने का संकल्प लिया गया। शहर के नगर कॉलोनी स्थित भूतपूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती पर सपा कार्यकर्ताओं ने उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किया।
गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय में आयोजित वैदिक विज्ञान और संस्कृत महाकुंभ में पहुंचे भारत के उपराष्ट्रपति। कार्यक्रम के आयोजन को भारतीय स्टेट बैंक ने स्पॉन्सर किया। एस बी आई ने अपने विभिन्न बैंकिंग उत्पाद विशेषकर शिक्षा ऋण के बारे में जागरूक करने के लिए गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय परिसर में प्रमुख स्थानों पर कैनोपी और स्टॉल लगाकर लोगों को भारतीय स्टेट बैंक की विभिन्न योजनाओं और परियोजनाओं के बारे में जानकारी दी, जिससे भारतीय स्टेट बैंक की योजनाएं क्षेत्र में अंतिम व्यक्ति तक पहुंचाई जा सके। क्षेत्रीय प्रबंधक हरिद्वार शलभ शर्मा, मुख्य प्रबंधक डॉक्टर रोहित प्रसाद वर्मा, भारतीय स्टेट बैंक से प्रभात और अरविंद ने व्यापक प्रचार और प्रचार कर गतिविधियों के साथ भारतीय स्टेट बैंक के लिए प्रस्तुतिकरण और प्रचार किया। पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह के जन्मदिन के अवसर पर sub mission honour agriculture extension योजनागत रबी उत्पादक गोष्ठी और किसान सम्मान दिवस का आयोजन किया गया। कार्यक्रम अतिथियों के द्वारा किसानों को सम्मानित भी किया गया। कार्यक्रम में अतिथि के रूप में पहुंचे राज्य मंत्री जसवंत सिंह सैनी का सहारनपुर के डी एम डॉक्टर दिनेश चंद्र सिंह के द्वारा फूलों और बुके देकर स्वागत किया गया। झांसी में ग्राम रोजगार सेवक एकता संघर्ष समिति उत्तर प्रदेश के प्रांतीय आह्वान पर विगत चार अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को प्रधानमंत्री की मुख्यमंत्री की घोषणा सहित आठ सूत्री मांगों के संबंध में दिनांक सत्ताईस दिसंबर को प्रदेश स्तरीय धरना प्रदर्शन लखनऊ में प्रस्तावित है, जिसमें दारुल सफा से प्रधान मुख्यमंत्री आवास तक मानव श्रृंखला बनाकर अपनी मांगों को लेकर चर्चा की जानी है। इसी संदर्भ में ब्लॉक स्तर पर शनिवार को भारी संख्या में पहुंचे ग्राम सेवकों ने अपने आठ सूत्रीय मांगों की आवाज उठाई और ग्राम रोजगार सेवक एकता संघर्ष समिति के ब्लॉक अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह और ब्लॉक प्रभारी भानु सिंह के नेतृत्व में बी डी ओ को ज्ञापन सौंपा। आवेदन में ग्राम रोजगार सेवकों ने कहा कि दो हज़ार इक्कीस में जो सरकार ने वादा किया था वो अभी तक पूरा नहीं हुआ है। यह मांगे अगर जल्द से जल्द पूरी नहीं होती हैं तो हम लोग लखनऊ में सत्ताईस दिसंबर को प्रदेशव्यापी धरना प्रदर्शन करेंगे।
हम लोग प्रांतीय नेतृत्व के आह्वान पर, चूँकि सत्ताईस तारीख को लखनऊ में हम लोगों का एक कार्यक्रम है दारुल सफा से विधानसभा तक पैदल मार्च, जिसमें चार अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को माननीय मुख्यमंत्री जी ने डिफेंस एक्सपो मैदान में कुछ हम लोगों के संबंध में घोषणाएं की थी, जिसमें मानदेय बढ़ोतरी उसी समय लागू हो गई थी और मानव संसाधन नीति, उसके अलावा जॉब चार्ट में अन्य कार्य और हम सबको जो ये कभी प्रस्ताव के द्वारा हटा दिया जाता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
पुलिस महानिदेशक अग्निशमन तथा आपात सेवा मुख्यालय उत्तर प्रदेश लखनऊ के आदेशानुसार जिलाधिकारी और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक झांसी के निर्देशन और मुख्य अग्निशमन अधिकारी राजकिशोर राय तथा वरिष्ठ अग्निशमन सचेतक प्रगति शर्मा द्वारा अग्निशमन जागरूकता अभियान के अंतर्गत बबीना विकासखंड के ग्राम पलिंदा और ग्राम डेली के आदिवासी बस्ती में जाकर मलिन बस्ती वासियों को आग से बचाव के विभिन्न तरीके और जंगलों में आग लग जाने पर बचाव का तरीका आदि विस्तार से समझाया गया। खबर श्रावस्ती से है, जहां देश के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह के जन्म दिवस के अवसर पर कलेक्ट्रेट स्थित तथागत हॉल में किसान सम्मान दिवस का आयोजन किया गया, जिसका विधायक श्रावस्ती रामफेरन पांडे, विधायक भिनगा इंद्राणी वर्मा और जिलाधिकारी कृतिका शर्मा ने फीता काटकर और स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह जी के चित्र पर माल्यार्पण कर शुभारंभ किया। कार्यक्रम के दौरान मिलेट्स, अनाजों और कृषि उद्यान, मत्स्य, लघु सिंचाई, पशुपालन सहित विभिन्न विभागों द्वारा स्टॉल भी लगाए गए हैं, जिसका विधायक श्रावस्ती, विधायक भिनगा और जिलाधिकारी ने अवलोकन भी किया। इस दौरान विभिन्न फसलों में बेहतर उत्पादन के लिए जिले के कुल अड़तालीस किसानों को विधायक श्रावस्ती, विधायक भिनगा और जिलाधिकारी ने अंगवस्त्र, प्रस्तावित पत्र तथा फार्म मशीनरी बैंक के चार किसानों को ट्रैक्टर की चाबी देकर सम्मानित किया।
आज चौधरी चरण सिंह जी के जन्म दिवस पे किसान सम्मान दिवस पालन किया जा रहा है श्रावस्ती में। माननीय विधायक जी श्रावस्ती, माननीय विधायिका भिनगा और हमारे तीन ब्लॉक के ब्लॉक प्रमुखों की उपस्थिति में आज हमने अग्रणी प्रगतिशील किसानों को पुरस्कृत किया है, शॉल दिया है, धनराशि सीधा उनके बैंक खाते में दी है और कुछ हमारे प्रगतिशील एफ पी ओ हैं उन्हें भी आज पुरस्कृत किया गया।
बिजनौर में सी एम योगी का एक दिवसीय दौरा हुआ। विकसित भारत संकल्प यात्रा में शामिल होने के लिए सी एम योगी बिजनौर के नजीबाबाद इलाके में पहुंचे। नजीबाबाद के एक निजी स्कूल में कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सी एम योगी ने भाजपा सरकार की की गई उपलब्धियां गिनाई। गौरतलब है कि बिजनौर जनपद के नजीबाबाद इलाके में स्थित एक निजी स्कूल में आज सी एम योगी का दौरा प्रस्तावित था। नजीबाबाद में स्थित एक निजी स्कूल में सी एम योगी पहुंचे और एक विशाल जनसभा को संबोधित किया। सी एम योगी के कार्यक्रम में पहुंचते ही तालियां और फूलों से उनका स्वागत किया गया। भाजपा के कई बड़े मंत्री और वरिष्ठ पदाधिकारी मंच पर बेसब्री से उनका इंतजार करते रहे। सी एम योगी के पहुंचते ही उनका स्वागत किया गया। सी एम योगी ने अपने संबोधन में कहा कि देश के प्रधानमंत्री का सपना है कि सरकार की हर जन जन कल्याणकारी योजना हर गरीब तक पहुंचे। इसको लेकर विकसित भारत संकल्प यात्रा चलाई गई है।
बाराबंकी के जैतपुर पुलिस द्वारा तीन मादक पदार्थ तस्करों को गिरफ्तार किया गया है। कब्जे से कुल एक किलो सत्ताईस ग्राम मॉर्फिन, जिसकी अंतर्राष्ट्रीय कीमत लगभग एक करोड़ तीन लाख रुपए और एक मोटरसाइकिल बरामद किया गया है। रामसेनीगढ़ थाना क्षेत्र के शिवम पाठक, राजकुमार यादव और शरद वर्मा को गिरफ्तार किया गया है। जैतपुर पुलिस द्वारा कपुआ तिराही से तीनों अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है। कासगंज में अचानक से ट्रक का स्टीयरिंग फेल हो गया। स्टीयरिंग फेल होने से ट्रक अनियंत्रित होकर दुकानों में घुस गया। ट्रक दुकानों में घुसने से लोगों में भगदड़ मच गई, जिससे बड़ा हादसा होने से टल गया। मौके पर मौजूद लोग बाल बाल बच गए। हादसे की सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस पहुंची। पुलिस ने मौके पर स्थिति को सुधारा। मामला पटियाला कस्बे के मुख्य चौराहे का है। संभल जिले में दबंगों के हौसले बुलंद हो गए हैं। योगी सरकार में दबंगों ने बिजली कर्मचारी के साथ हाथापाई की है। यही नहीं, बिजली बकाया पर कनेक्शन काटने पहुंची टीम को बंधक बनाकर कमरे में बंद कर दिया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने बिजली कर्मचारियों को बंधन मुक्त कराया। मारपीट में तीन बिजली कर्मचारी घायल हुए। आरोपियों के खिलाफ तहरीर दी गई है। हरदोई में बीजेपी नेता पर नकली शराब बनाने का आरोप लगा है, जिसको लेकर भाजपा नेता के साथ उनके दो साथियों को गिरफ्तार किया गया है, जहां बड़े पैमाने पर नकली शराब, रैपर, ढक्कन और केमिकल के साथ एक बाइक भी बरामद किया गया है। कछौना पुलिस और आबकारी विभाग की संयुक्त टीम ने ये कार्रवाई की है। सत्यम सिंह भाजयुमो के कछौना मंडल अध्यक्ष हैं। इनका एक साथी अभी फरार है, जिसकी पुलिस तलाश कर रही है। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News World India.